हेलो साथियों, नमस्कार, good evening all of you, good evening. कैसे हैं आप लोग? जल्दी से फटाफट सभी लोग लाइव आ जाएं और दोस्त मित्रों के बीच सेशन को जोरदार तरीके से शेयर कर देंगे। आप सभी का टेक्स्ट बुक SuperCoaching पे बहुत बहुत स्वागत है, बहुत बहुत अभिनंदन है। मार्च का महीना बीत चुका है और आज हम लोग एक अप्रैल है ना के तारीख में आ चुके हैं और एक अप्रैल का मतलब हो गया कि पूरे अप्रैल का एक नई शुरुआत आज से करना है। तो मैंने सोचा क्यों नहीं पूरे मार्च के current affairs का रिवीजन करा दिया जाए और पूरे मार्च के current affairs को हम दो पार्ट में रिवीजन कराएंगे, एक bihar current affairs और एक राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय current affairs, है ना। आज आज क्लास कौन बोला नहीं लेने वाले थे। आज हमारा दो बजे से पांच बजे तक इंटरनेट बाधित था, जिसके कारण मैंने पेड क्लास एक नहीं लिया। ये क्लास आज तो ले रहे हैं, मैंने वो संकल्प बैच के बारे में बोला था। तो bihar current affairs आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और मात्र 50 मिनट में 50 प्रश्नों का रिवीजन करेंगे। सिर्फ बिहार से संबंधित प्रश्न रहेगा, तो जोरदार तरीके से सभी लोग शेयर कर देंगे, है ना। जोरदार तरीके से सभी लोग सेशन को अपने दोस्त अपने मित्रों के बीच शेयर कर देंगे ताकि सभी लोग इस सेशन का आनंद ले पाएं। तो सभी से निवेदन होगा जोरदार तरीके से शेयर कर देंगे। नमस्कार नमस्कार सभी का अभिनंदन, नमस्कार। चलिए स्टार्ट करते हैं और इस सेशन का पीडीएफ आपको यहाँ पे मिल जाएगा। और मैं बता दूं कि आप अगर चाहते हैं कि आपका current affairs गर्दा वाला हो, बहुत मजबूत हो, तो आप हमारे सुबह नाइन ए एम के क्लास में जरूर से जरूर जुड़ें। ये क्लास आप लोगों के लिए है, है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल लेते हैं। प्रधानमंत्री ने अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत पांच सौ चौवन रेलवे स्टेशन पूरे भारत में प्रधानमंत्री अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत पांच सौ चौवन रेलवे स्टेशन का पुनर्विकास का आधारशिला रखा गया। इसके तहत कि बिहार के कितने रेलवे स्टेशन का आधारशिला रखा गया, ये जनाब ये प्रोग्राम क्या है, इस प्रोग्राम के तहत क्या होगा, तो ये प्रोग्राम है आपका रेलवे को एयरपोर्ट के तर्ज पर विकसित किया जाएगा, यानी कि यहाँ पे विश्व स्तरीय सुविधाएं होगा और इसी का नाम है अमृत भारत स्टेशन स्कीम, है ना। और इसमें बिहार के तैंतीस रेलवे स्टेशन को शामिल किया गया है अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत। यानी कि यहाँ के जो।
है ना, आपके स्टेशन होंगे वो विश्व स्तरीय स्टेशन बनाए जाएंगे, है ना, वर्ल्ड लेवल के स्टेशन बनाए जाएंगे, विश्व स्तरीय स्टेशन देखने को आपको यहाँ पे मिलने वाला है, मिलने वाला है। तो सभी लोगों को इसका जवाब सही देना है। रेल मंत्रालय के द्वारा, है ना, रेल मंत्रालय के द्वारा ये स्कीम को लाया गया है, रेल मंत्रालय के द्वारा इस स्कीम को लाया गया है, याद रखोगे। वर्ष 2024 में शुरू की गई बिहार लघु उद्यमी योजना, ये योजना स्वरोजगार और उद्यमिता के लिए प्रति व्यक्ति 2 लाख रुपए की वित्तीय सहायता प्रदान करता है। जो आपका बिहार लघु उद्यमी योजना नीतीश कुमार का कहा जाए यूं तो 2024 की सबसे ड्रीम योजना है, जिसका अनाउंसमेंट किया गया। और मुझे लगता है आने वाले फ्यूचर में जो यहाँ की सरकार आने की नीतीश कुमार विधानसभा चुनाव में जाएंगे तो सबसे ज्यादा इसी योजना का नाम लेंगे, है ना। 2 लाख दिया जाता है इसमें राशि और लगभग 94 लाख परिवार का इसमें चयन किया जाना है, 94 लाख परिवार का चयन किया जाना है। तो किस माध्यम से होगा? तो ये कंप्यूटर रैंडमाइजेशन प्रणाली के तहत होगा, सीआरएस प्रणाली के तहत होगा। किस प्रणाली के तहत लाभार्थी का चयन होगा? तो सीआरएस प्रणाली बोला जाता है, इस प्रणाली के तहत इसका चयन होगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट तीसरा आते हैं, बिहार में पुराने वाहनों का पहला स्क्रैप सेंटर कहां पे खोला गया? पुराने वाहन का पहला स्क्रैप सेंटर, ध्यान दीजिएगा, हम यहां ज्यादा डिस्कशन नहीं करेंगे, डिस्कशन हमारी सुबह वाली क्लास में होती है। ये क्लास सिर्फ और सिर्फ रिवीजन पर्पस से है, तो आप लोग भी आनंद लीजिए और पूरे महीने के सिर्फ बिहार के current affairs का भी आनंद उठाइए। पहला स्क्रैप सेंटर बिहार में पुराने वाहनों का 51 सवाल होगा, स्क्रैप सेंटर कहां पे खोला गया? तो ये आपका बख्तियारपुर में खोला गया। जनाब यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे पुराने वाहनों को नष्ट किया जाता है, वैसे वाहन जो आप चलाने योग्य नहीं है, तो आपको अगर यहाँ पे वाहन देंगे तो नए वाहन खरीदारी करते समय आपको अनुदान भी मिलेगा। तो बख्तियारपुर में खोला जा रहा है। पटना चर्चा में है, पटना में हाल ही में पशु विज्ञान विश्वविद्यालय खोला गया। पशु विज्ञान विश्वविद्यालय कहाँ है जनाब? पशु विज्ञान विश्वविद्यालय कहाँ है? तो ये पटना में है। भागलपुर में क्या है? पहला बैडमिंटन एकेडमी, राज्य का पहला बैडमिंटन एकेडमी जो है यहीं पे है, राज्य का पहला बैडमिंटन एकेडमी है। और मुजफ्फरपुर का टॉयलेट क्लिनिक मॉडल बहुत प्रचलित है, ये भी दिमाग में रख लेंगे। नेक्स्ट है, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा एक पुस्तक नीम का शहद, नीम का शहद का विमोचन किया गया। इस पुस्तक के लेखक कौन है पूछा गया है। डॉक्टर राजवर्धन आजाद, देवेश चंद्र ठाकुर, प्रोफेसर राम प्रवचन राय, संजय कुमार गांधी। इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के लेखक जो हैं वो आपके हैं डॉक्टर राजवर्धन आजाद। देवेश चंद्र ठाकुर कौन है? विधान परिषद के सभापति हैं। देवेश चंद्र ठाकुर जो यहाँ पे ऑप्शन में है वो विधान परिषद के सभापति हैं। नेक्स्ट आते हैं, देश भर में शहद उत्पादन, शहद समझते हो ना, शहद उत्पादन में बिहार का स्थान क्या है? पूरे देश में हनी प्रोडक्शन में बिहार का स्थान क्या है? पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। हनी प्रोडक्शंस में पूरे देश में बिहार का स्थान क्या है? अगर बोला जाए पहला नहीं होगा, हनी प्रोडक्शन में बिहार का स्थान तीसरा की चौथा है, चौथा है। यूपी, वेस्ट बंगाल, पंजाब के बाद बिहार है, है ना। पहले स्थान पर कौन है? यूपी है, यूपी है, वेस्ट बंगाल है, पंजाब है, पंजाब है, और चौथे स्थान पर आपका बिहार है। हनी उत्पादन में बिहार जो है वो चौथे स्थान पर है, है ना। अच्छा, आपसे पूछा जाए मीठी क्रांति, मीठी क्रांति के लिए बिहार के कितने जिले का चयन हुआ है? मीठी क्रांति किससे रिलेटेड है? शहद से रिलेटेड है। और बिहार के सत्रह जिला का चयन केंद्र सरकार की मीठी क्रांति के लिए हुआ है। अच्छा, शहद के लिए एक्सीलेंट सेंटर बिहार में कहाँ पे बनाया जा रहा है ये भी पूछा जाएगा, तो बांका में शहद का एक्सीलेंट सेंटर बनाया जा रहा है, तो आप याद रखोगे, है ना, बांका में शहद का एक्सीलेंट सेंटर बनाया जा रहा है। चलो नेक्स्ट आते हैं। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा आमस दरभंगा, आमस दरभंगा के बीच बनने वाले पहले एक्सप्रेसवे का शिलान्यास किया गया। यह एक्सप्रेसवे बिहार के कितने जिले से गुजरेगा? आमस दरभंगा एक्सप्रेसवे बिहार के कितने जिले से गुजरेगा, है ना, ये सवाल है। अब आमस कहाँ है आप लोग बताएंगे। आमस की बात किया गया है तो ये आमस कहाँ पे है कमेंट करके बताओगे। औरंगाबाद, आमस है औरंगाबाद में, है ना। आमस जो जगह है वो कहाँ है? ये है आपका औरंगाबाद में, मैंने क्लास में बताया था। औरंगाबाद से जो ये एनएच है ये कहाँ तक जाएगा? ये जाएगा आपका दरभंगा तक। और पूछा गया इस बीच में कितने जगह से, कितने जिले से गुजरेगा, तो इसका जवाब होगा सात जिले से गुजरेगा। इसे एनएच 119 नाम दिया जाएगा, याद रखोगे एनएच 119 इसे नाम दिया जाएगा। सात जिला कौन कौन है? तो औरंगाबाद तो एक है ही, है ना। यहाँ पे पहला औरंगाबाद हो गया, दूसरा आपका गया हो गया। अब बताओ गया के बगल में कौन है? औरंगाबाद, गया, फिर गया से जहानाबाद जाएगा तभी तो आगे बढ़ेगा। जहानाबाद है ना, जहानाबाद आप लोग जानते होंगे। औरंगाबाद, गया, जहानाबाद, पटना, वैशाली, समस्तीपुर, दरभंगा। पटना आ जाएगा, पटना से वैशाली आ जाएगा, है ना, वैशाली से समस्तीपुर आ जाएगा, समस्तीपुर आ जाएगा, और समस्तीपुर से ये दरभंगा ये यहां तक चला जाएगा। हो गया ना सात, सात जिले से गुजरेगा। क्लियर है? नेक्स्ट है Bihar climate action conclave. Bihar climate action conclave का आयोजन कहां पे किया गया? जलवायु परिवर्तन को लेकर यहां पे बात किया जाएगा। तो बिहार क्लाइमेट एक्शन कॉन्क्लेव का आयोजन कहां पे किया गया, जल्दी से बताओगे? क्लाइमेट एक्शन कॉन्क्लेव का आयोजन कहां पे किया गया, सभी लोग कमेंट करके बताओगे। तो ये पटना में किया गया। अच्छा, यही क्लाइमेट कॉन्क्लेव के टाइम पटना में उद्घाटन किया गया डॉल्फिन रिसर्च सेंटर का। <clears throat> डॉल्फिन रिसर्च सेंटर का उद्घाटन इसी कॉन्क्लेव के दौरान हमारे राज्य के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा किया गया, है ना, नीतीश कुमार के द्वारा किया गया, याद रखोगे। <clears throat> एक बार शेयर कर दोगे सभी लोग सेशन को। नेक्स्ट है बिहार में कहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा, बिहार में कहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा हिंदुस्तान उर्वरक और रसायन लिमिटेड उर्वरक संयंत्र का उद्घाटन किया गया? हिंदुस्तान उर्वरक का उद्घाटन भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा कहां पे किया गया? वैशाली, बेगूसराय, रोहतास या भोजपुर? तो ये बेगूसराय में किया गया है, बेगूसराय में किया गया है, याद रखोगे। बेगूसराय के सांसद कौन है अभी, है ना, जिनको दोबारा टिकट मिला है, तो गिरिराज सिंह है बेगूसराय के सांसद।
इंडिया टुडे का राष्ट्रीय टूरिज्म सर्वे अवार्ड है ना, इंडिया टुडे का नेशनल टूरिज्म अवार्ड के संदर्भ में कौन सा कथन सही है, है ना। पहला कथन है स्टेट कैटेगरी में बाघों की बढ़ती संख्या और उनके बेहतर संरक्षण के लिए वाल्मीकि टाइगर रिजर्व को बेस्ट एडवेंचर डेस्टिनेशंस का अवार्ड मिला है। क्या ये सही है? बेस्ट एडवेंचर डेस्टिनेशंस का अवार्ड मिला है। दूसरा है बिहार के कैमूर हिल्स को बेस्ट माउंटेन डेस्टिनेशंस का अवार्ड मिला है। बिहार के प्रसिद्ध सोनपुर मेला को इमर्जिंग फेस्टिवल डेस्टिनेशंस का अवार्ड मिला है। तो बोलेंगे गुरुजी ये सारा का सारा सही है, यानी कि more of the more than one of the above, more than one of the above होगा। ये तीनों का तीनों सही है, ये तीनों का तीनों मिला है, आप लोग को माइंड में रख लेना चाहिए। क्लियर है? नेक्स्ट है बिहार में भूमि दस्तावेज के लिए एकीकृत यानी कि इंटीग्रेटेड भू अभिलेख प्रबंधन प्रणाली किसके सहयोग से विकसित किया जा रहा है? इंटीग्रेटेड भू अभिलेख मैनेजमेंट सिस्टम किसके सहयोग से विकसित किया जा रहा है? तो ये होगा IIT Roorkee, IIT Patna, IIT Delhi. किसके सहयोग से विकसित किया जा रहा है? किसके सहयोग से विकसित किया जा रहा है? तो आप बोलोगे ये आईआईटी रुड़की के सहयोग से किया जा रहा है, है ना, या आईआईटी पटना के सहयोग से किया जा रहा है, या आईआईटी दिल्ली के सहयोग से किया जा रहा है। दस नंबर का बताओगे तो ये आईआईटी है ना, आईआईटी रुड़की के सहयोग से किया जा रहा है, याद रखोगे। पटना के सहयोग से आपदा प्रबंधन किया जा रहा है। आपदा प्रबंधन वाला जो नीतीश डिवाइस बनाया गया है वो किया जा रहा है, है ना। और आईआईटी दिल्ली के सहयोग से जो प्रदूषण है बिहार में, प्रदूषण है ना, प्रदूषण कंट्रोल की बात यहां से किया जा रहा है, याद रखोगे, प्रदूषण की बात किया जा रहा है। हाँ, सब कुछ पटना नहीं होता, पटना नहीं मारना है। भारत सरकार की विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग यानी कि इंडियन गवर्नमेंट का साइंस एंड टेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट के एक अध्ययन के द्वारा जलवायु परिवर्तन के 50 संवेदनशील जिलों में बिहार के कितने जिले शामिल हैं? जलवायु परिवर्तन के 50 संवेदनशील जिले में बिहार के कितने जिले है ना शामिल हैं? अच्छा, अब रिवीजन भी स्टार्ट कर देंगे daily current affairs में। पहले यहां पे बताओ, कितने जिले शामिल हैं? तो 50, आपको पता है 50 जिले में बिहार के, है ना, चौदह जिले शामिल है। जलवायु परिवर्तन को लेके बिहार में चौदह जिला शामिल है। बिहार के मुंगेर में देश का दूसरा वानिकी महाविद्यालय बना है, फॉरेस्ट्री कॉलेज बना है। देश का पहला फॉरेस्ट्री कॉलेज अगर बोला जाए तो वो तेलंगाना में बना है। देश का दूसरा आपका बिहार में बना है और बिहार का पहला आपका मुंगेर में बना है, है ना। तो इसका नामांकन किया गया, यानी कि नाम इसका चेंज किया गया और इसे नाम दिया गया बिहार वानिकी कॉलेज एंड रिसर्च सेंटर, है ना। मुझे पता था अधिकतर लोग श्री कृष्ण सिंह का नाम को चूज करेंगे, इसलिए मैंने ऑप्शन भी दिया था श्री कृष्ण सिंह नहीं होंगे, सी होगा। अगर आप लोग daily current affairs करोगे ना तो आपको बहुत ज्यादा दिक्कत नहीं होने वाला एग्जाम में, मैं बार बार बोलता हूं, ठीक है। नेक्स्ट है, हाल ही में घोषणा के अनुसार बिहार के किस विश्वविद्यालय में छात्र मिथिला पेंटिंग से स्नातक कर पाएंगे? यानी कि मिथिला पेंटिंग में भी अब पढ़ाई होगा जहां से आप ग्रेजुएट का डिग्री ले पाएंगे, ग्रेजुएट का डिग्री ले पाएंगे मिथिला पेंटिंग से। कौन से विश्वविद्यालय से ले पाएंगे? तो आर्यभट्ट ज्ञान विश्वविद्यालय से। आपको पता है कि पटना विश्वविद्यालय अभी चर्चा में रहा था कि पटना विश्वविद्यालय में एक ट्रांसजेंडर थी जिनका नाम है रेशमा, उनको सीनेट, पटना विश्वविद्यालय के सीनेट का सदस्य चुना गया, है ना। रेशमा को पटना विश्वविद्यालय के सीनेट का मेंबर चुना गया। बिहार के युवाओं पर बनाई गई फिल्म चंपारण मटन के, चंपारण मटन जो है ऑस्कर के स्टूडेंट एकेडमी अवार्ड में चंपारण मटन का चयन हुआ है। तो चंपारण मटन में जो फलक नाम की लड़की ने अभिनय किए हैं वो बिहार के किस जिले के निवासी हैं? तो मुजफ्फरपुर जिले के निवासी हैं। चंपारण मटन के अलावे और भी कोई फिल्म में ऑस्कर के लिए नामित हुआ है क्या बिहार का फिल्म? तो बोलेंगे बिल्कुल, संजय मिश्रा का गिद्ध फिल्म है जो ऑस्कर के लिए नामित हुआ है, ऑस्कर के लिए नामित हुआ है। पहला नेशनल क्रिएटर्स अवार्ड मोदी जी के द्वारा दिया गया, 20 श्रेणियों में दिया गया। यूट्यूब में जो क्रिएटर्स लोग हैं उनको सम्मानित किया गया और उसमें बिहार से मैथिली ठाकुर को भी सम्मानित किया गया। अब मैथिली ठाकुर को इसमें से कौन सा मिला है अवार्ड?
मैथिली ठाकुर को किस कैटेगरी में सम्मानित किया गया? तो cultural ambassador of the year, क्या है? Cultural ambassador of the year में सम्मानित किया गया। याद रखोगे, ये है क्रिएटिव अवार्ड। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर महिला सशक्तिकरण और अगुआ बना बिहार थीम पर कई कार्यक्रम का आयोजन किया गया। अब देखो, अगुआ बना बिहार मतलब क्या है? हम लोग के बिहार में शादी ब्याह कराने के लिए कोई अगुआ होता है, वहीं से यह लाइन लिया गया है। अगुआ बना बिहार का मतलब हुआ कि बिहार के चीजों को देख के कई राज्य, केंद्र सरकार और कई देशों में इस तरह के चीजों को लागू किया जा रहा है। तो बिहार के द्वारा जो महिला उत्थान का पहल किया गया है उसमें से कौन सा पहल शामिल है? तो कन्या उत्थान योजना है ही, बालिका पोशाक योजना है ही, साइकिल योजना है ही, तो more than one of the above हो जाएगा, ये डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। वही अगुआ फंसाता है सर, चलो कोई बात नहीं। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हाल ही में किस देश के दौरे पर गए थे? नीतीश कुमार किस देश के दौरे पर गए और वहां के साइंस म्यूजियम को देख के आए, बड़ा अच्छा लगा उनको। बोले कि भैया अब पटना का भी जो APJ Abdul Kalam science city है वो उसी के डिजाइन पर बनेगा। तो नीतीश कुमार लंदन, अच्छा लंदन पे तो भोजपुरी में एक गाना भी बना है ना, लंदन पे भोजपुरी में एक गाना भी बना है, आप लोगों को पता अगर होगा तो। हाल ही में centre for research on energy and clean air द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार असम की सीमा पर एक औद्योगिक शहर मेघालय जो है बर्नीहाट भारत का सबसे प्रदूषित शहर रहा। कौन सा भारत का सबसे प्रदूषित शहर? बर्नीहाट है। शीर्ष दस प्रदूषित शहर में बिहार के कितने शहर शामिल हैं? टॉप टेन प्रदूषित शहर में बिहार के कितने शहर शामिल हैं पूरे देश में? आपको आश्चर्य होगा, पूरे देश में बिहार के चार शहरों को शामिल किया गया है। कितने? चार। कौन कौन है बता दो, चार कौन कौन है? सबसे पहले बेगूसराय नाम याद रखोगे, है ना। कौन कौन है? अररिया, भागलपुर, बक्सर और छपरा। अररिया, भागलपुर, बक्सर और छपरा। बेगूसराय वायु वाला में, एयर वाला में, एयर पॉल्यूशन वाला में बेगूसराय। बिहार के जल प्रबंधन प्रणाली को किस देश के अनुरूप बनाए जाने का घोषणा किया है? बिहार में जो वाटर मैनेजमेंट सिस्टम है वो किस देश के तर्ज पर बनाया जाएगा?
बिहार में वाटर है ना मैनेजमेंट सिस्टम किस देश के तर्ज पर बनाया जाएगा? तो बताएंगे ये, ये आपका स्कॉटलैंड के तर्ज पर बनाया जाएगा। किसके तर्ज पर बनाया जाएगा? स्कॉटलैंड की तर्ज पर बनाया जाएगा। साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 से सम्मानित डॉक्टर बासुकीनाथ झा, डॉक्टर बासुकीनाथ झा को 2023 में बौद्ध संकेतन, बौद्ध संकेतन के लिए कौन सा अवार्ड मिला है? साहित्य अकादमी अवार्ड मिला है। उनकी, उनका कौन सा पुस्तक का विमोचन हाल ही में किया गया? तो समय समाज संकेतन, समय समाज संकेतन पुस्तक का विमोचन हाल ही में किया गया। नेक्स्ट है अनुवाद के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार। कंफ्यूज मत होना, साहित्य अकादमी पुरस्कार बहुत सारे कैटेगरी में मिलता है। साहित्य अकादमी तो एक हो ही गया है ना, एक तो सबसे मेन होता है साहित्य अकादमी किसे मिला है, है ना, 22 भाषा में मिलता है साहित्य अकादमी, आपको पता है। एक होता है साहित्य अकादमी का बाल पुरस्कार, साहित्य अकादमी, अकादमी बाल पुरस्कार होता है। एक होता है साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार होता है। एक होता है साहित्य अकादमी अनुवाद पुरस्कार होता है, और एक होता है साहित्य अकादमी भाषा पुरस्कार। ठीक है, भाषा सम्मान। क्लियर है? कितने तरह के साहित्य अकादमी सम्मान होता है? तो एक होता है भाषा सम्मान। तो बताओ, पूछा जा सकता है। तो अब साहित्य अकादमी का अनुवाद पुरस्कार किसे दिया गया? साहित्य अकादमी का अनुवाद पुरस्कार मेनका मल्लिक को दिया गया। मेनका मल्लिक ने एक उपन्यास था नेपाली भाषा में नीलकंठ, नीलकंठ के अनुवाद के लिए दिया गया। किसके अनुवाद के लिए दिया गया? नीलकंठ के अनुवाद के लिए दिया गया है। नीलकंठ के अनुवाद के लिए दिया गया है, याद रखोगे। क्लियर है? आज सारे बच्चे कहाँ चले गए? बहुत कम बच्चे हैं भाई, क्या बात है। नेक्स्ट आते हैं, हाल ही में आयोजित बिहार सड़क सुरक्षा परिषद, बिहार सड़क सुरक्षा परिषद की बैठक में जारी एक रिपोर्ट के अनुसार 2022 की तुलना में 2023 में बिहार में सड़क दुर्घटनाओं में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? बिहार में सड़क दुर्घटना में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है, ये पूछा गया है। तो सबसे ज्यादा वृद्धि जो हुआ है वो धार्मिक स्थलों के पास दुर्घटना होता है, है ना। अब देखो, हैंडल छोड़ के बाबा जी को सब ऐसे प्रणाम करना चाहता है, उधर से गाड़ी आया ठोक दिया, तो धार्मिक स्थान पर सबसे ज्यादा हो रहा है।
बिहार इकोनॉमी सर्वे 2023-24 के अनुसार अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में बिहार देश का सबसे तेजी से बढ़ने वाला राज्य बन गया है। बिहार की अर्थव्यवस्था कितनी फीसदी की दर से बढ़ रहा है? बिहार का अर्थव्यवस्था कितनी फीसदी के दर से बढ़ रहा है बताओगे? बिहार की अर्थव्यवस्था कितनी फीसदी के दर से बढ़ रहा है? तो ये 15.5 फीसदी के दर से बिहार की अर्थव्यवस्था बढ़ रहा है। मैथिली और हिंदी का सुप्रसिद्ध साहित्यकार उषा किरण खान का निधन हो गया। उषा किरण खान का निधन हो गया। उन्हें किस वर्ष पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया गया? उषा किरण खान का निधन हो गया। इक्यावन सवाल है आज, पूरा पूरी पंडित जी का दक्षिणा के जैसा है। इक्यावन सवाल है, इक्यावन मिनट इक्यावन सवाल, रैपिड फायर रिवीजन, ठीक है। तो उषा किरण खान का निधन हो गया। तो उषा किरण खान को कब सम्मानित किया गया था? तो 2015 में, 2015 में। हाल ही में एक सौ पैंसठ करोड़ की लागत से सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क का उद्घाटन किस जिला में किया गया? सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क का उद्घाटन किस जिला में किया गया? क्लियर है? कितने के लागत से? तो एक सौ पैंसठ करोड़ की लागत से। तो सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क भागलपुर में मैंने बताया था, सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क भागलपुर में, मंजूषा महोत्सव भागलपुर में, ठीक है। और भागलपुर में पहला बैडमिंटन एकेडमी। आज तीन बजे का क्लास नहीं हुआ था, मैंने ग्रुप में तो डाल दिया था, कल होगा। निम्नलिखित में से बिहार के किस खिलाड़ी को गोपालगंज जिला निर्वाचन अधिकारी ने जिले का चुनाव एम्बेसडर बनाया है, चुनाव ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है? किस खिलाड़ी को बनाया गया है, जल्दी से बताओगे। तो गोपालगंज में ईशान किशन कहां से आ गए? डी होगा, है ना। मुकेश कुमार है, क्रिकेट खिलाड़ी है, है ना। मुकेश कुमार और रामपूजन साहनी कुश्ती के हैं, ये दोनों को बनाया गया है। ये कुश्ती के हैं और ये क्रिकेट के हैं, है ना, क्रिकेट के हैं, तो ये दोनों को बनाया गया है, याद रखो। हाल ही में बिहार के प्रसिद्ध पद्मश्री प्राप्त कलाकार श्री कपिलदेव प्रसाद का निधन हो गया। कपिलदेव प्रसाद को पद्मश्री से किस वर्ष सम्मानित किया गया था? 2022, 23, 24 कब सम्मानित किया गया था? तो 2023 में तीन लोगों को मिला था। 2023 में एक थे कपिलदेव प्रसाद, कपिल देव प्रसाद जिन्हें बावन बूटी के लिए मिला था, सुभद्रा देवी, सुभद्रा देवी जिन्हें पेपर मेसी के लिए मिला था, और आनंद कुमार जिन्हें साइंस के क्षेत्र में विशेष योगदान के लिए मिला था, सुपर थर्टी वाले। 2024 में पांच लोगों को मिला है। नाम आप लोग कमेंट करके बताओगे। 2024 में पांच लोगों को पद्मश्री, एक को पद्म विभूषण और एक को पद्म भूषण मिला है। बिंदेश्वरी पा, पाठक जो हैं सुलभ शौचालय, उनको पद्म विभूषण, सीपी ठाकुर को पद्म भूषण और पांच लोगों को पद्मश्री मिला है। और इस बार एक लोगों को भारत रत्न भी मिला है। हाल ही में बिहार का पान नामक स्थल काफी चर्चा में रहा। पान नामक स्थल से उत्तर पाषाण काल के अवशेष मिले। पान नामक जगह से उत्तर पाषाण काल के अवशेष मिला। तो ये पान कहाँ पे है? पान नालंदा में है, लखीसराय में है, समस्तीपुर में है। पान जो जगह है ये आपका समस्तीपुर में है। कहाँ पे है? पान जो जगह है ये आपका समस्तीपुर में है, याद रखोगे। निम्नलिखित में बिहार लोक सेवा आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? बिहार लोक सेवा आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? परमानेंट अध्यक्ष बना दिया गया है परमार रवि मनुभाई को। परमार रवि मनुभाई को, ये तो आप लोग जानते ही होंगे। हाल ही में हुई बिहार कैबिनेट के बैठक में किस स्टेडियम को बीसीसीआई को दीर्घकालिक समय के लिए लीज पर दिया जाएगा? कौन सा स्टेडियम है जिसको लीज पर दिया जाएगा लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए? Moinul Haq stadium, Indira Gandhi stadium, Urja stadium, Jagjivan stadium, है ना? किस स्टेडियम को लीज पर दिया जाएगा? तो बोलेंगे ये मोइनुल हक स्टेडियम है ना, बीसीसीआई को लीज पर दिया जाएगा। आने वाले समय में आपको यहां अंतरराष्ट्रीय इवेंट देखने को मिल सकता है। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के सहयोग से बिहार राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड द्वारा तैयार किया गया report climate resilient and low carbon development pathway के अनुसार बिहार में ग्रीन हाउस गैस 2070 तक कितना प्रतिशत बढ़ने का अनुमान है? ग्रीन हाउस गैस कितना प्रतिशत तक बढ़ने का अनुमान है? तो ये पांच गुना बढ़ने का अनुमान है। जितना भी है उसका फाइव टाइम बढ़ने का अनुमान है।
हाल ही में पाटलिपुत्रा खेल परिसर, पाटलिपुत्रा खेल परिसर जो है पटना में है, यहाँ पे खिलाड़ियों के लिए प्रतिभा खोज कार्यक्रम कृति, कृति क्या है? प्रतिभा खोज कार्यक्रम है, है ना, इसका आयोजन किया गया। आपको बताना है कि बिहार का राजकीय खेल क्या है। बिहार का राजकीय खेल कबड्डी है, कबड्डी है, याद रखोगे। विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट 2023 के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। यह रिपोर्ट स्विस वायु गुणवत्ता निगरानी निकाय आईक्यू एयर के द्वारा जारी किया गया। इस रिपोर्ट के अनुसार भारत 2023 में 134 देशों में दूसरा सबसे प्रदूषित देश होगा। इस रिपोर्ट में बेगूसराय को सबसे प्रदूषित महानगरीय क्षेत्र बताया गया है। कौन सा सही है? एक और तीन सही है, बिल्कुल इसमें दो कथन सही है, पहला और ये, ये आपका दूसरा नहीं तीसरा सबसे प्रदूषित शहर भारत हो जाएगा, है ना, तीसरा सबसे प्रदूषित शहर भारत हो जाएगा। क्लियर है? पटना नगर निगम में सार्वजनिक शौचालय में सुधार हेतु कौन सा अभियान का शुरुआत किया गया है? पटना नगर निगम में सार्वजनिक शौचालय में सुधार हेतु कौन सा अभियान का शुरुआत किया गया है? पर, परिवर्तन अभियान। एक मिनट रुक जाएंगे। नहीं नहीं, बफरिंग सफरिंग नहीं है, लाइट चला गया था तो मैंने चेंज किया, बस आ गया हूं मैं। चलो, कौन सा अभियान की शुरुआत किया गया था? तो याद रखोगे लू कैफे अभियान। कौन सा अभियान है? लू कैफे अभियान। लू कैफे अभियान का शुरुआत किया गया।
अरे लाइट इन्वर्टर आपका डाउन था, लाइट चला गया था, अभी लाइट आया तो उसको मैंने चेंज कर दिया। चलिए आगे आते हैं। प्रत्येक वर्ष 20 मार्च को विश्व गोरेया दिवस मनाया जाता है, वर्ल्ड स्पैरो डे मनाया जाता है। तो ये पूछा गया है कि गोरेया है ना, गोरेया कहाँ का पक्षी है, कहाँ का राजकीय पक्षी है? तो बिहार का है ही, है ना, साथ साथ दिल्ली का भी है। बिहार और दिल्ली का राजकीय पक्षी है गोरेया। विश्व वानिकी दिवस, वर्ल्ड वानिकी डे कब मनाते हैं? विश्व वानिकी दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 21 मार्च को मनाया जाता है। क्या जी सही है ना? 21 मार्च को विश्व वानिकी दिवस मनाया जाता है। इस अवसर पर जीविका दीदी के सहयोग से बिहार में हरियाली आवरण बढ़ाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। बिहार में हरियाली आवरण बढ़ाकर कितना प्रतिशत करने का लक्ष्य रखा गया है? जल्दी बताओगे। हरियाली आवरण को बढ़ाकर 17% करने का लक्ष्य रखा गया है, 17% करने का लक्ष्य रखा गया है। मैं आपके जानकारी के लिए बता दूं, बिहार का जो जल जीवन हरियाली मिशन है ना, जल जीवन हरियाली मिशन, इसकी चर्चा कोप सम्मेलन, कोप 28 सम्मेलन में किया गया। कोप 28 सम्मेलन कहाँ हुआ जनाब? ये सम्मेलन आपका दुबई में हुआ, यहाँ पे इसका चर्चा किया गया, याद रखोगे। क्लियर है? चले वित्तीय वर्ष 2024-25 में बिहार के 13 विभाग बाल बजट बना रहे हैं। बाल बजट की शुरुआत बिहार में कहां पे किया गया? बाल बजट की शुरुआत कहां पे किया गया? पहला बाल बजट लाने वाला असम था, है ना, असम पहला बाल बजट लाने वाला राज्य है। दूसरा आपका केरल है और तीसरा बाल बजट लाने वाला राज्य आपका बिहार है। तो बिहार तीसरा राज्य है जहां पे बाल बजट लाया गया। तेरह चौदह से इसका शुरुआत किया गया था। चुनाव आयोग ने निम्नलिखित में किन्हें हाल ही में बिहार के गृह विभाग का अपर मुख्य सचिव नियुक्त किया है? बिहार के गृह विभाग का अपर मुख्य सचिव नियुक्त किया गया है। तो बोलोगे ये प्रत्यय अमृत, प्रत्यय अमृत को किया गया है। प्रत्यय अमृत है ना, इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस के ऑफिसर हैं, इनको बनाया गया है।
बिहार के सुपौल में देश के लंबे, सबसे लंबे पुल का तीन हिस्सा गिर गया। अभी तक तो केंद्र सरकार बिहार पे आरोप लगाती थी, लेकिन ये पुल जो गिरा है ये बिहार के सेंट्रल गवर्नमेंट की योजना के तहत बन रहा है, भारतमाला परियोजना के तहत बन रहा है। ये पुल गिर गया, इसके संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? ये देश का सबसे लंबा पुल है, इसकी लंबाई 13.3 किलोमीटर है, सही है। केंद्र सरकार के भारतमाला परियोजना के तहत बन रहा है, लागत 1200 करोड़ है। ये सुपौल मधुबनी के बीच दूरी को कम कर देगा, सारा सही है। कौन से नदी पर बन रहा है? तो कोसी नदी पर बन रहा है, कोसी नदी पर बन रहा है और ये पुल गिर चुका है। पुल गिरना बिहार में कोई नया चीज नहीं हो गया है। पुल गिरना, सरकार गिरना, ये बिहार में हमेशा चलते आ रहा है। बिहार सरकार ने हाल ही में कितने जिले में आम्रपाली प्रशिक्षण केंद्र खोला जाएगा? आम्रपाली का जानते होंगे, राज नृत्यंगना थी, बहुत अच्छी डांसर भी थी, नगर वधु का उपाधि दिया गया था, तो इनके नाम पे खोला जा रहा है, है ना। तो कितने जिले में खोला जा रहा है ये केंद्र? तो बोलोगे ये बिहार के सभी जिले में खोला जा रहा है, बिहार के सभी जिले में खोला जा रहा है। मैं बार बार बता रहा हूं कि मैं यहां ज्यादा डिस्कशंस नहीं करूंगा। डिस्कशन इसलिए नहीं करूंगा कि सुबह नौ बजे के क्लास में एक एक सवाल में दस दस मिनट का डिस्कशंस होता है, इसलिए मैं ज्यादा डिस्कशंस यहां नहीं कर रहा हूं। ये क्लास सिर्फ और सिर्फ रिवीजन पर्पस के लिए है। हाल ही में बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा बताया गया कि बिहार की साक्षरता दर में वृद्धि हुई है। बिहार की साक्षरता दर में, है ना, वृद्धि कितना प्रतिशत हो गया है होके अभी, तो 79.70 साक्षरता दर हो गया है। चतुर्थ कृषि रोडमैप के तहत बिहार सरकार के द्वारा किसानों को कृषि पशुपालन की नवीनतम जानकारी देने के लिए कृषि ज्ञान वाहन को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया है। कितना कृषि ज्ञान वाहन बनाया जाएगा तो रवाना किया गया है, तो चार चार कृषि ज्ञान वाहन को हरी झंडी देकर रवाना किया गया है। हाल ही में चर्चा में रहा सामुदायिक पुस्तकालय के संदर्भ में कौन सा कथन गलत है? सामुदायिक पुस्तकालय के संबंध में कौन सा कथन गलत है? तो इस पुस्तकालय का नाम जीविका पुस्तकालय दिया गया है। इस पुस्तकालय का संचालन विद्या दीदी के द्वारा किया जाएगा। 150 प्रखंड में नहीं, 100 प्रखंड में, 100 प्रखंड के 32 जिला में इस पुस्तकालय का गठन किया जा रहा है। बारहवीं पास विद्यार्थियों को भी मार्गदर्शन मिलेगा। तो सी नंबर जो है वो रॉन्ग है।
ग्यारहवां बिहार उद्यमिता शिखर सम्मेलन का आयोजन कहां पे किया गया? ग्यारहवां बिहार उद्यमिता शिखर सम्मेलन का आयोजन कहां पे किया गया? नई दिल्ली, पटना, भागलपुर, जमुई। तो बोलोगे उद्यमिता शिखर सम्मेलन या बड़े बड़े सम्मेलन का आयोजन पटना में होता है, जैसे स्पोर्ट्स कॉन्क्लेव, टीबी मुक्त पंचायत अभियान, इस तरह के बड़े बड़े सम्मेलन का आयोजन हमेशा पटना में किया जाता है। Oil and natural gas corporation, जिसे ओएनजीसी कहते हैं, ओएनजीसी ने इस साल बिहार में तेल और गैस की तलाश के लिए कुआं खोदने की योजना बनाई है, जिसके लिए सर्वे भी किया गया है थ्री डी भूकंपीय डेटा के द्वारा। ये कुआं कहां पे खोदा जाएगा? ये कुआं खोदा जाएगा समस्तीपुर में। समस्तीपुर में। बिहार से ताल्लुक रखने वाले भारतीय मूल के कितने अमेरिकी को उनकी उत्कृष्ट उपलब्धि और योगदान के लिए बिहार दिवस के दिन बिहार विश्व गौरव सम्मान दिया गया? बिहार विश्व गौरव सम्मान चार लोगों को मिला है। चार लोग कौन कौन हैं? डॉक्टर क्रिस सिंह, अमित चौधरी, डॉक्टर दिनेश रंजन, अभिनव अतुल, ये चार लोगों को दिया गया। अनुसंधान नवाचार, अनुसंधान नवाचार पूर्वानुमान के लिए किस मौसम विज्ञान केंद्र को देश का सर्वश्रेष्ठ मौसम विज्ञान केंद्र घोषित किया गया? तो पटना मौसम विज्ञान केंद्र। पटना मौसम विज्ञान केंद्र के द्वारा आपको पता होगा एक ऐप लाया गया था, मौसम विहार ऐप। मौसम विहार ऐप ऐसा ऐप है, देश में पहला ऐसा ऐप है जो हर पंचायत पे मौसम की सटीक सूचना देगा। डिब्रूगढ़ विश्वविद्यालय अंतर्राष्ट्रीय साहित्य महोत्सव में एक उल्लेखनीय साहित्यिक कृति पहले मगही उपन्यास फूल बहादुर का अंग्रेजी अनुवाद का विमोचन किया गया। फूल बहादुर जो है मगही उपन्यास है, अभय के के द्वारा इसका ये किया गया। और फूल बहादुर के लेखक जयनाथ पति हैं। लेखक अगर बोला जाए तो जयनाथ पति हैं, अनुवाद किया गया अभय के के द्वारा।
बिहार में स्कूलों में 100% एडमिशन्स के लिए कौन सा अभियान चलाया जा रहा है? 100% एडमिशन्स के लिए प्रवेशो उत्सव चलाया जा रहा है। कुछ दिन पहले मिशन दक्ष भी चला था, जो कि एडमिशन से रिलेटेड नहीं था, बच्चों के अक्षर अंक ज्ञान से रिलेटेड था। बिहार में वित्तीय वर्ष 2024 के लिए मनरेगा का मजदूरी दर कितना निर्धारित किया गया है? तो 228 था पहले, है ना, 245 कर दिया गया, पहले 228 था। 374 ये मैक्सिमम है। मैक्सिमम कहाँ का है जनाब? मैक्सिमम आपका हरियाणा का है और 234 मिनिमम है, है ना, हरियाणा का है और 234 ये मिनिमम है। कहाँ का है? नागालैंड और कहाँ का है बताइए? मिनिमम नागालैंड और अरुणाचल का है। कहाँ का है? नागालैंड एंड अरुणाचल, नागालैंड और अरुणाचल का है। क्लियर है? चलिए लास्ट सवाल आज का है। बिहार पोस्टल सर्कल के द्वारा कॉपर स्टाम्प के 250 साल, पहला पोस्टल स्टाम्प जो छपा था ना वो कॉपर का था, तांबा का था और बिहार में छपा था। बिहार में कहां पे? तो ये पटना में। तो हमने पूरा मार्च का रिवीजन करा दिया। बिहार वाला रिवीजन में ज्यादा समय नहीं लिए, मार्च 2024 का bihar current affairs का रिवीजन हो गया। अब ये डिटेल में हमारा क्लास होता है सुबह 9 बजे, सुबह 9 बजे, तो सुबह 9 बजे जरूर जुड़िएगा। और कल हम कराएंगे मार्च महीने के राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय current affairs का रिवीजन। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। मात्र 45 मिनट में मैंने पूरा रिवीजन करा दिया। आशा करते हैं कि बहुत अच्छा लगा होगा। आज के लिए इतना ही। Bye bye all of you.